नमस्कार, आप सभी दर्शकों का स्वागत है। आज की वीडियो में लेकर के आया हूँ कुछ उपाय बुध ग्रह की कृपा प्राप्ति के लिए। साथियों, आप इस वीडियो को पूरा देखिए। यदि कोई क्वेरी आपकी रहती है तो कमेंट बॉक्स के माध्यम से मुझे अपडेट कर सकते हैं। आइए जानते हैं पहला उपाय। साथियों, गणेश जी बुध के देवता माने जाते हैं। बुधवार को ग्यारह दूर्वा की गांठें, लाल गुड़हल का फूल और साथ में लड्डू या मोदक का भोग ग्यारह बुधवार आप गणेश जी को लगाएं। दूसरा उपाय, बुध बीज मंत्र का जप, ओम बुम बुधाय नमः, इसके नौ हजार जप करें या करवाएं, या छत्तीस हजार चार गुना जप करने की सलाह भी कलयुग में दी जाती है। इस जप के लिए आप हमें भी संपर्क कर सकते हैं। साथियों, कुंडली में बुध यदि मारक हों, नीच राशि में स्थित हों, तो बुधवार के दिन आपको हरी मूंग का दान करना चाहिए। बुध स्वराशि या उच्च राशि में हो तो दान नहीं करना चाहिए। एक अन्य उपाय में आप अपने वजन के बराबर हरी घास लेकर के किसी गौशाला में बुधवार के दिन दान कर सकते हैं। साथियों, अपने घर की उत्तर की दीवार में एक तोते की फोटो आप लगाएं तो ऐसा करने से धन में भी वृद्धि होती है और बुध देव की कृपा मिलती है। अन्य उपाय में आप एक तोते को पाल सकते हैं, पर तोता पालने से ज़्यादा अच्छा यह है कि आप एक बहेलिए से तोते को लेकर के आज़ाद कर दें तो बुध ज़्यादा प्रसन्न होते हैं। साथियों, बुध देव को प्रसन्न करने के लिए माँ दुर्गा की पूजा और दुर्गा जी के नवार्ण मंत्र ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय बिच्चे का जप भी बुधवार से प्रारंभ कर सकते हैं। इसके अलावा गणेश जी को लड्डू, सिंदूर इत्यादि चढ़ाएं और ऐसा करने से बुधदेव और केतु ग्रह दोनों की कृपा प्राप्त होती है, बुद्धि बढ़ती है। बुध ग्रह के दान में आपको हरी मूंग बताया। इसके अलावा आप हरी मटर का भी दान लगातार नौ बुधवार करें, माँ दुर्गा जी का पूजन करें तो लाभ मिलता है। साथियों, सुबह नंगे पैर पंद्रह मिनट हरी घास पर चलने से भी बुध देवता अनुकूल होते हैं। तो यह थे बुध के लिए कुछ सरल सात्विक उपाय। आप सभी का इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। ऐसे ही फ्री वीडियो के लिए आप मेरे चैनल को साथियों बिल्कुल फ्री में सब्सक्राइब कर सकते हैं। दी गई जानकारी यदि पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें।